हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? बढ़िया। ये बिखरी बिखरी जुल्फें, तारारा तारारा। भाई ये सोशल मीडिया में चल क्या रहा है? हम पीछे हैं या आप बहुत आगे निकल गए हैं? सब्र कीजिए, सच तक पहुंचिए, तभी जो है न्यूज़ वायरल कीजिए। आपका एक ही वर्ड क्यों होता है? जब कोई साथ में काम नहीं करता है या किसी को प्रोजेक्ट पसंद नहीं आता है तो वर्ड यही क्यों निकलता है? ब्रेकअप। जिंदगी ब्रेकअप पे ख़त्म है क्या? जिंदगी उससे ही बड़ी है यार। लेकिन फैंस हैं, ब्रेकअप से अगर शांत नहीं होते हैं तो फिर वो सोचते हैं उनकी फैमिली तक पहुंच जाओ, ये ब्रेकअप मतलब कराया किसने है, इन सब के पीछे ज़रूर इनकी फैमिली है। यार मुझे लगता है उनका ब्रेकअप तो हुआ ना हुआ, आपका ब्रेकअप पक्का तय लग रहा है मुझे, या पक्का आप ब्रेकअप की कहानी से गुजर चुके हैं जो कि भाई इस तरह की न्यूज़ वायरल कर रहे हैं। ये न्यूज़ करवाने वाले भी फेमस हो जाते हैं और जिनके लिए होती है वो बेचारे परेशान हो जाते हैं। फिर वो खुद आकर सोशल मीडिया में कहते हैं भाई हम हाथ जोड़ते हैं, ये क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, क्यों इस तरह हमारे पे ब्लेम कर रहे हो। चलिए तो बताते हैं हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। समझ आप गए होंगे, टाइटल से ही समझ गए होंगे जो हमने डाला है। भाई ये जो fahmaan khan है और सुम्बुल है ना, ये दोनों जोड़ी इतनी मस्त है कि अगर ये दोनों एक साथ कहीं भी मिल जाते हैं तो लगता है यार, ऐसे लगता है कि बेस्ट फ्रेंड जैसे मिलते हैं ना, बिल्कुल वैसे होते हैं। इन्हें देखकर आपका दिल बागबान हो जाता है। अभी होली में हो गया होगा ना आपका दिल बागबान, दोनों एक साथ नजर आए थे। लेकिन इससे पहले थोड़ा सा मैं आपको पीछे लेकर जा रही हूँ। इससे पहले जब सुम्बुल ने अपने घर का जो है मतलब पार्टी दी थी तो वहाँ पे फहमान नहीं पहुँचे थे। तो उन दिनों ये न्यूज़ काफ़ी वायरल हुई थी, फहमान चिढ़ने लगे हैं, फहमान ब्रेकअप हो गया है, फहमान खुशी से वो हो रहे हैं कि सुम्बुल इतनी तरक्की कर रही है। तब ये वाला वर्ल्ड था। फिर भाई फहमान को लगा ओ my God, ये, ये फैंस क्या क्या सोच रहे हैं। तभी उन्होंने जो है अपनी सोशल मीडिया पे जो है बोला कि मेरा जो है नाइट का शूट था और सेवन डे जो है मेरा शो आता है, मुझे टाइम नहीं मिला था, इसीलिए जो है मैं उसकी पार्टी में नहीं गया। चलिए मामला वहाँ शांत हो गया। उससे पहले जब फराह खान ने पार्टी दी थी bigg boss की, तो वहाँ पे जो है भाई सुम्बुल नहीं पहुँची थी और फहमान पहुँच गए थे। और फहमान ने डांस भी किया था, याद है आपको, अर्चना गौतम के साथ, भाई पठान पे किया था ना, हमें तो लूट लिया मिलके इश्क वालों ने। ऐसे में फैंस ने जो है अर्चना गौतम को ट्रोल कर दिया कि सुम्बुल तो तुम कभी बन ही नहीं सकती, हमारे फहमान के साथ सुम्बुल ही अच्छी लगती है।
तो वहाँ पे मामला थोड़ा सा टल गया कि सुम्बुल ने बोला कि मैं बड़ा जो है फ़ोटो शूट कर रही थी, मैं बहुत बिजी थी, इसलिए मैं वहाँ पार्टी में नहीं गई। चलिए वहाँ पे मामला शांत हो गया। लेकिन जब ये मीडिया या ये पब्लिक पीछे पड़ जाती है ना यार, जरा जैसी चीज़ों पे पड़ जाती है। और अब तो इतना बड़ा तूफान आ गया है कि भैया लग रहा है कि ब्रेकअप नहीं भी होगा तो भी वो कह देंगे हाँ भाई हो गया, बस खुश, अब तुम शांत बैठ जाओ। यही होता है ना, इंसान परेशान हो जाता है यार। तो ऐसे में जो है तबीज़ के साथ इनकी music video आने वाली थी और जो है परसों तबीज़ ने एक ट्वीट कर दिया कि भैया वो मेरी music video में नहीं आ रहे हैं और जो है मैं बहुत अच्छी भी music video बनाने की कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन वो तो बहुत फेमस है, इसलिए भाई मैं उन्हें नहीं ले सकता। ये तबीज़ बोल रहे हैं यार, एक बेस्ट सिंगर इस तरह का ट्वीट करेंगे तो कोई भी हिल जाएगा। बस ऐसे में फैंस कहाँ, फैंस तो पागल हो गए और फैंस ने सीधा कहना शुरू कर दिया इन सब के पीछे सुम्बुल के पापा हैं। भाई पूरी फसाद की जड़ उसके पापा हैं, उसके पापा की वजह से ही जो है सुम्बुल जो है काम नहीं कर रही है, ना ही फहमान से मिल रही है, ना फहमान उसकी हाउस पार्टी में आ रहे हैं, ना वो उसकी पार्टी में जा रही है। अरे भाई ये तुम्हारे घर का हलवा नहीं है, ये तुम्हारे पड़ोस का वो स्टार है, अपनी जिंदगी जीते हैं। मुझे तो सोच सोच के हंसी आती है यार, ये लोग कैसे कैसे ट्वीट कर देते हैं। ऐसे में जो है जब उसके पापा पे ब्लेम आने लगा, पहले बेचारे fahmaan khan पे आया कि वो चिढ़ते हैं सुम्बुल से, fahmaan khan सोशल मीडिया में सफाई तार रहे हैं। अब जो है सुम्बुल के पापा पे ब्लेम आ गया, अब सुम्बुल सफाई झाड़ती है। सुम्बुल ने आज सुबह यानी कि कल सुबह जो है सोशल मीडिया में बोला, मैं आपके सामने हाथ जोड़ती हूँ, मेरे परिवार को इन चीज़ों में मत घसीटो, और जो है हमारी music video आएगी, हम 19 से शूट करेंगे, लेकिन वो सिंगर नहीं होंगे, कोई और सिंगर होंगे, लेकिन आप लोग इस तरह के इस तरह के कमेंट मत करो। लेकिन अभी भाई मेरे ही मेरे ही चैनल पे कई जनों ने कमेंट कर दिया, मैम इन सब के पीछे ना सुम्बुल के पापा हैं, वही फसाद की जड़ है। अरे भैया ये तो ऐसा हो रहा है जैसे कि आस पड़ोस में किसी लड़का लड़की के चक्कर चलते हैं, वो कहते हैं यार इसकी मम्मी है ना यही फसाद की जड़ है। तो मुझे तो कहानी बिल्कुल वही सुनने में आ रही है। भाई ऐसा उनके बीच में कुछ भी नहीं है और कुछ नहीं है तब ये इतना बवाल उठ रहा है, कुछ होगा तो पता ही नहीं ट्विटर ही हिला देंगे। तो आपकी क्या राय है कमेंट करके बताइए। बाकी जानकारी के लिए लाइक सब्सक्राइब दोनों बनता है।